आज आप देखो कि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा रेमिन्यू इंफरस्ट्रक्चर से आ रहा है इतना इंफरस्ट्रक्चर डेवलॉप्मेंट हो रहा है और चोटे से चोटा और बड़े से बड़ा बिल्डर और प्रोजेक्ट आज बिना वास्तु के कोई घर नहीं हैं उनके नाम भी पप्लिश होने लग गए हैं जैसे अर्किटेक्ट्स के होते हैं कि किस ने किया है इसका वास्तु तो वास्तु ऐस करियर मैं समझता हूं कि यह एक बहुत ही जवरदस्त डोमेन है जिसके अंदर की अनंत पैसा है पर अनंत पैसा सब के लिए है ऐसा कहना यह उनी के लिए है जैसा मैंने कहा आपको जो इन विद्याओं के रूट्स से जुड़े हुएं किनकि फांडेशन बहुत स्ट्रॉंग हैं फांडेशन स्ट्रॉंग होने पर आप अपने क्लाइंट को वो डिलिवर करते हैं जिसका वो हकदार है